जय हिंद दोस्तों, मैं Dr Rajeev Yadav, आपका अपना शिशु रोग विशेषज्ञ। आज मैं आपको बताऊंगा Infantile tremor syndrome क्या होता है, इसके क्या कारण है, ये किस तरह से प्रतीत होता है, किस तरह से इसके लक्षण आते हैं और किन सिम्टम के आधार पर आप इसकी जांच करा सकते हैं, कौन सा टेस्ट कराएं और फिर इसकी किस तरह से इसका ट्रीटमेंट करें। चलिए शुरू करते हैं Infantile tremor syndrome के बारे में। तो दोस्तों, Infantile tremor syndrome जैसा कि नाम से ही विदित है, इन्फेंटाइल एज में होता है, मतलब अप टू वन ईयर के एज में होता है और कभी कभी सिक्स कभी कभी एटीन मंथ्स तक भी खिंचती है एज। और इसमें क्या होता है दोस्तों, ये बेसिकली उन माताओं के शिशुओं को होता है जो कि स्ट्रिक्टली वेजिटेरियन डाइट पे हैं, मतलब नॉन वेज कम ले रही हैं, या फिर बच्चा अगर लंबे समय तक माँ के दूध पे है, मतलब वीनिंग उसकी स्टार्ट नहीं कर पाए आप, कंटिन्यूसली उसको दो साल से ऊपर तक माँ का दूध ही दे रहे हैं या फिर ऊपर का दूध दे रहे हैं, सब्जियाँ ये जो ये मटन चिकन मीट मसाला ये सब नहीं दे रहे हैं, चिकन मीट वगैरह नहीं दे रहे हैं, तो बच्चे को क्या होता है, स्ट्रिक्ट वेजिटेरियन डाइट की वजह से ये हो जाता है Infantile tremor syndrome. तो अपने को करना क्या है बेसिकली, देखो सबसे पहले तो पहचानेंगे कि ये Infantile tremor syndrome है कि नहीं। तो दोस्तों इसमें क्या होता है ना, इसमें कोर्स tremor होते हैं जो कि शरीर के जो डिस्टल पार्ट्स होते हैं उनमें होते हैं। डिस्टल पार्ट मतलब जैसे कि हाथ के जो डिस्टल पार्ट हो गए, ये जो अपने टिप ऑफ the fingers हो गए, तो फिर डिस्टल पार्ट जो पैर के डिस्टल पार्ट उसमें हो गया। और क्या होता है, बच्चा ना डल, लेथार्जिक, इरिटेबल सा रहता है, लिस्टलेस सा रहता है, लेटा रहता है। उसको अगर आप टच करोगे तो चिड़चिड़ा सा हो जाएगा, खाना नहीं खाएगा, अपने बच्चों साथ के जो उम्र के बच्चे होते हैं, हम उम्र बच्चे, उनके साथ खेलता नहीं है। और उसका जो आ, मोटर और जो मेंटल माइलस्टोन है वो थोड़ा सा डिलेड हो जाते हैं। जैसे मोटर माइलस्टोन क्या होंगे, यूजली एक बच्चा जो होता है तीन महीने में गर्दन पकड़ता है, पाँच महीने में बैठना शुरू करता है, आठ महीने में बिना सहारे के बैठ जाता है, नौ महीने में सहारा लेके खड़ा होता है और बारह महीने में बिना सहारा के खड़ा हो जाता है और तेरह चौदह महीने में चलना फिरना शुरू करता है। तो ये जो मोटर माइलस्टोन होंगे, एक Infantile tremor syndrome वाले बच्चे में ये मोटर माइलस्टोन डिले हो जाएंगे, सब धीरे धीरे करेगा। साथ में उसका जो मेंटल डेवलपमेंट है वो पीछे चलेगा। मान लीजिए अगर कोई बच्चा तीन साल का तीन साल की उम्र का बच्चा अच्छे से लिख पा रहा है, सब कुछ कर पा रहा है, तो यहाँ Infantile tremor syndrome में क्या होगा, तीन साल का बच्चा कुछ भी लकीर वकीर भी नहीं खींच पाएगा, स्कूल में उसका परफॉर्मेंस जो रहेगा वो पुअर रहेगा, रिकॉल नहीं कर पाएगा चीज़ों को, सीख नहीं पाएगा चीज़ों को, अपनी उम्र के बच्चों से थोड़ा पीछे चलेगा। तो दोस्तों अब जाँच, Infantile tremor syndrome में कौन सी जाँच कराएं, देखिए क्या होता है, पहले तो हम कारणों पर ध्यान देंगे। मेन कारण है इसका विटामिन बी ट्वेल्व की डिफिशियंसी, फिर सेकेंडरी कॉज है आयरन की डिफिशियंसी, जिंक की डिफिशियंसी और मैग्नीशियम की डिफिशियंसी। तो अगर ये चीज़ें हैं, अगर विटामिन बी ट्वेल्व का लेवल एक सौ सत्तर पिकोग्राम पर एम एल से नीचे आ रहा है तो इसका मतलब है बच्चे में Infantile tremor syndrome हो सकता है। तो अपने को क्या करना है, इन डिफिशियंसी पे काम करना है। तो विटामिन बी ट्वेल्व के लिए हम क्या करेंगे, एक हमारे पास इंजेक्शन आते हैं, आ, एक, उसके एक एम एल में क्या रहता है, वन थाउजेंड माइक्रोग्राम लिखा रहता है। इसको इंट्रामस्कुलर देते हैं डेली डेली करके सेवन डेज तक, वीकली वीकली करके फोर वीक्स तक और मंथली मंथली करके फोर मंथ्स तक देते हैं दोस्तों।
ये करते हैं। और फिर आयरन डिफिशिएंसी पे काम करते हैं। Four M G per K G per day पे हम आयरन का सिरप देते हैं, सिरप प्रेरिकेप एल, जो मैं लिंक बॉक्स में दे रहा हूँ। और जैसे मान लीजिए अगर दस के जी का बच्चा है तो अपने को क्या देना है, पाँच पाँच एम एल सुबह शाम देना है सिरप प्रेरिकेप एल। और फिर उसके बाद जिंक डिफिशिएंसी दोस्तों, जिंक डिफिशिएंसी भी एक सेकेंडरी कॉज है इसका, या Infantile tremor syndrome का। आपने क्या करना है, अगर बच्चा छः महीने से कम का है तो उसे two point five M L यानी टेन मिलीग्राम जिंक देंगे, और अगर बच्चा छः महीने से ऊपर का है तो उसे फाइव एम एल यानी ट्वेंटी मिलीग्राम जिंक देंगे। और मैग्नीशियम, मैग्नीशियम इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, एक ऑस्ट्रोपोलिबियन करके सिरप आता है, उसमें हम दे सकते हैं पाँच पाँच एम एल सुबह शाम करके दोस्तों। तो दोस्तों ये हुआ बीमारी के लक्षण और उनसे बचाव के उपाय, इसे बोलते हैं Infantile tremor syndrome दोस्तों। तो ऐसी ही और रोचक जानकारी लेकर मैं आपके सामने फिर से उपस्थित होता रहूँगा। तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, subscribe करें। जय हिंद दोस्तों।